Hello Nakashi art family, welcome back to my channel. तो आज हम navratri स्पेशल वीडियो बनाने वाले हैं, इसीलिए आज मैं वेस्ट मटेरियल से कुछ इंटरेस्टिंग बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पर मैंने tissue paper roll का कार्डबोर्ड यूज़ किया है। तो यहाँ पर मैंने उसको बीच में से कट किया है। उसके बाद ब्लैक चार्ट पेपर या फिर ब्लैक पेपर यूज़ करके मैं उसको अच्छी तरीके से कवर करूँगी। मैं यहाँ पर फैब्रिक ग्लू यूज़ कर रही हूँ, आप फेविकॉल भी यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद मैं अच्छी तरीके से सारे एजेस अच्छे तरीके से स्टिक करूँगी और मैं फिर एक लेयर टेप की भी यूज़ करूँगी ताकि अच्छे तरीके से सिक्योर हो सके। तो देखिए ये फाइनली, अ, अच्छे तरीके से सिक्योर हो चुका है। तो अब मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ मिरर और हम यहाँ पर इसको अच्छी तरीके से डेकोरेट कर रहे हैं। और आप समझ ही रहे होंगे कि मैं यहाँ पर क्या बनाने वाली हूँ। तो जो जिन लोगों को समझ आ गया है, लेट्स सी किन किन का गेस एकदम सही होता है, तो प्लीज़ कमेंट करें और बताएँ कि मैं एक्चुअल में बना क्या रही हूँ। तो अब मैं यहाँ पे अच्छी तरीके से एक एक करके छोटे-छोटे अपने मिरर्स को अच्छी तरीके से अलाइन कर रही हूँ और मैं ये जो बना रही हूँ उसके दोनों एजेस में बहुत खूबसूरती से मैं यहाँ पर अलाइन करूँगी। तो अब देखिए कि मैंने दोनों तरफ बहुत अच्छे से, अ, मिरर वर्क को अच्छे तरीके से स्टिक कर दिया है। एंड अब मैं यहाँ पर बड़े मिरर का यूज़ करने वाली हूँ और ये बड़े मिरर को मैं सेंटर में अपने डिज़ाइन के अकॉर्डिंग जो भी मेरे माइंड में चल रहा है उसके अकॉर्डिंग मैं अच्छे तरीके से स्टिक करूँगी। तो आपको आपके माइंड में जो भी डिज़ाइन चल रहा हो आप वो इम्प्लीमेंट करें। ऐसा कुछ नहीं है कि जैसा मैं कर रही हूँ वैसा ही आपको करना है, तो जैसा आपकी मर्ज़ी हो आप वैसा कर सकते हैं। सो, अब मैं यहाँ पे अच्छे तरीके से और पैटर्न्स क्रिएट कर रही हूँ। मेरे पास मिरर्स थे इसलिए मैं मिरर्स का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो कुछ डिफरेंट चीज़ें यूज़ कर सकते हैं, लाइक कलरफुल थ्रेड, घुंघरू, अ, या फिर जंक ज्वेलरी, जो भी आपके पास अवेलेबल हो अपने आसपास, आप उसका यूज़ करके क्रिएट कर स-, कर सकते हैं। अब तो I am 200% श्योर कि आपको समझ आ गया होगा कि हम एक्चुअली बना क्या रहे हैं। सो, बने रहिए इस वीडियो में कि हमारा एंड, एंड रिजल्ट कैसा बनता है और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा कि एंड में कि आपको ये जो भी मैं बना रही हूँ वो आपको कैसा लग रहा है, राइट। तो ये ऑलमोस्ट हमारा डेकोरेशन हो चुका है और आप पहचान भी गए होंगे कि हमने क्या बनाया है, राइट। सो, अब मैं जितना भी फिनिशिंग वर्क है वो भी कंप्लीट ऑलमोस्ट हो गया है। तो देख सकते हैं मेरा मिरर वर्क से जो डिज़ाइन मुझे क्रिएट करना था वो ऑलरेडी हो चुका है। अब मैं यहाँ पर अपने पेयर ऑफ झुमका यूज़ कर रही हूँ और उसको मैं अच्छे तरीके से अलाइन कर रही हूँ दूसरे पेयर ऑफ झुमका में। और ये मेरे पास पुराने पड़े थे और मैं इसी को इसलिए यूज़ करी। मैंने सोचा क्यों ना हम इसे यूज़ कर लें और, और इसी बहाने ये यूज़ भी हो जाएगा, राइट। सो अब मैं इसको अच्छी तरीके से अलाइन कर दिया है। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। तो बेसिकली मुझे एक तरीके का लटकन चाहिए था, जो कि इस कड़े में बहुत खूबसूरत लगने वाला है। तो मैं यहाँ पर ग्लू गन के हेल्प से इसको बहुत अच्छे तरीके से सिक्योर करूँगी, ताकि ये बिल्कुल भी गिरे ना जब हम इसे वेयर करें। सो मैंने इसको बहुत अच्छे तरीके से स्टिक कर दिया है। अब ऑलमोस्ट मेरे दोनों तरफ़ से लटकन लग चुके हैं और ये बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। तो चलिए मैं इसको ड्राई करने के लिए थोड़ी देर छोड़ देती हूँ ताकि ये अच्छी तरीके से ड्राई हो जाए। और जैसे ये ड्राई होता है, मैं आपको इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ और कि ये कैसा लग रहा है। सो, आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर इसको थोड़ी देर के लिए रेस्ट के लिए छोड़ा है। अब यहाँ पर मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कितना खूबसूरत लग रहा है। ये सनलाइट में इतना सुंदर लग रहा है। आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत दिख रहा है ये। और मैंने इसको अंदर की तरफ़ से ब्लैक पेंट कर दिया ताकि अंदर का कुछ भी नज़र ना आए। सो आप देखिए ये रहा फाइनल लुक। ये मैं आपको वेयर करके भी दिखा रही हूँ कि ये कितना खूबसूरत लग रहा है। और कमेंट में आप ज़रूर बताइए कि आपको ये कड़ा, ये बेसिकली navratri स्पेशल kada कैसा लगा। और मुझे कमेंट करके डेफिनेटली बताइए कि क्या आप भी ये कड़ा रिक्रिएट करने वाले हैं या नहीं। और अगर आप करते हैं तो प्लीज़ अपना एक्सपीरियंस ज़रूर share करें, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो ये फाइनली बहुत ही खूबसूरत लग रहा है और I really love it. Thank you for watching.